मुझे कल कुनाल जी का कमेंट आया उन्होंने लिखा मैं 12 क्लास का छात्र हूं और घर में पैसों की कमी है इस कारण से टूशन्स नहीं जा पाता हूं तो मेरे माक्स 12 क्लास में कम आने की उमीद है उन्होंने ये भी लिखा कि मेरे जो बाकी सहपाठी है यानि जो बाकी दोस्त हैं मेरी क्लास में वो नकल मार के बहुत अच्छे मार्ट ले लेते हैं मैं नकल वगरा मारने में विश्वास नहीं रखता हूँ तो इस वज़े से भी मेरे मार्ट कम आते हैं हाला कि मैं मेहनत बहुत ज़्यादा करता हूँ तो कुनाल जी ये पूछना चाहते हैं कि अगर मेरे मार्ट किसी कारण से कम आए तो क्या मुझे अच्छी जौब मिल पाएगी और वो ये भी जानना चाहते हैं कि क्या वो कोई ऐसा स्किल सीख सकते हैं जिसको सीख कर वो एक अच्छी खासी नौकरी पा जाएं तो कुनाल जी जहां तक नौकरी पाने की बात है विश्वास कीजिए मैं 25 साल से एक recruitment professional हूँ जब आप नौकरी के लिए interview देने जाएंगे किसी भी company में वहाँ के HR department के HR head या manager के सामने बैठ के interview देंगे तो वो आपकी mark sheet देखकर आपको नौकरी कभी नहीं देगा वो हमेशा आपका interview लेगा आपकी knowledge चेक करेगा आपका attitude चेक करेगा और उसके बाद आपको नौकरी देगा तो आप इमानदारी से exam दीजिए पूरी मेहनत कीजिए अगर आपके पास tutions के लिए पैसे नहीं है कोई बात नहीं आप थोड़ी ज़्यादा मेहनत कर लीजे मुझे पूरी उमीद है आप बहुत अच्छे marks लेकर आएंगे जहां तक आपने लिखा आपको इपने हाथ में skill लाना चाहते हैं जिसकी वज़े से आपको एक बहुत अच्छी नौकरी मिल जाए तो आज का वीडियो आप ही के लिए है कुनाल जी आप मेरे साथ बने रहिए Hello friends, मेरा नाम है संजीव कुमार जिंदल मैं पिछले 25 सालों से एक HR recruitment professional हूँ मैं आपके लिए full time job, part time job, work from home और freelancing से related videos बना कर लेकर आता हूँ आज का video friends एक बहुत ही special video होने वाला है इसके अंदर मैं आपको Chinese language जी हाँ friends, Chinese language आप अपने mobile पर कैसे सीख लें और वो भी free of cost इस बारे में एक नहीं, दो साइटें या दो apps लेकर आया हूँ जो completely free of cost हैं, दुनिया में जानी मानी हैं, लाखों करोडों लोगों ने इन दोनों साइट्स पर जाकर Chinese language को सीखा है friends, चाइना के लोग English या बाकी languages को नहीं सीखते हैं वो सिर्फ अपनी Chinese language ही सीखते हैं इस कारण से Chinese companies को ऐसे लोग चाहिए होते हैं जिने Chinese और English दोनों की knowledge हो ताकि वो अपने products बाहर की companies को असानी से बेच सकें क्योंकि communication किये बिना कोई भी company अपना माल किसी दूसरी country में export नहीं कर सकती है और आप विश्वास जानिये मैं as a recruiter, as a HR professional आपको बता रहा हूँ जिन लोगों को Chinese language आती है वो एक महिने में एक से दो लाक रुपया अराम से as a translator या interpreter की तरह काम करके कमाते हैं और ये सारा काम आप अपने घर से बैठके भी कर सकते हैं आप online भी कर सकते हैं और offline भी कर सकते हैं इंडिया में ऐसी बहुत सारी Chinese company है जिने ऐसे लोग चाहिए होते हैं जो translation का काम Chinese to English या English to Chinese या Chinese to other languages भी कर सकें जिन apps के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ उनमें से पहली app का नाम है Do Lingo और दूसरी app का नाम है Udemy ठीक है friends मैं दोनों के बारे में आपको mobile पर तो definitely बताऊंगा ही क्योंकि ये दोनों apps mobile पर बहुत अच्छी तरह से चलती हैं पहले मैं आपको Do Lingo से कैसे आप Chinese सीख सकते हैं ये अपने mobile phone के स्क्रीन पर ले जाकर दिखाता हूँ तो friends अब मैं आपको अपने mobile phone के स्क्रीन पर ले आया हूँ अब हम Google Play Store में जाएंगे और वहां से Do Lingo app डाउनलोड कर लेंगे ये देखे friends इसको अब हम install कर लेते हैं बिल्कुल free है इस particular app से friends मैं आपको बता दूँ ना सिरफ Chinese बलकि आप दुनिया की बहुत सारी और भाशाएं भी completely मुफ्त free of cost इससे सीख सकते हैं हालां कि आज हम Chinese भाशा के बारे में ही बात करेंगे अब ये इसको हम open कर लेंगे friends देखे ये है do lingo app ठीक है friends आप देखे इसके अंदर हमने get started पर click करना है क्योंकि अब हम नहीं है इस पर तो get started पर जाएंगे आप देखे इसमें मैंने आपको जैसे बताया था बहुत सारी भाशाएं हैं जो आप सीख सकते हैं Spanish, French, German, Italian, English तो ही है Japanese, Chinese, Russian, Korean, Portuguese, Arabic, Dutch देखते जाएंगे friends दुनिया की करीब करीब हर language आप यहाँ पर सीख सकते हैं इवन हिंदी भी सीख सकते हैं खैर आज हम Chinese सीखना चारहे हैं तो हम Chinese पर click करते हैं तो देखे friends अब हम से यह पूछ रहा है कि आपको किस level की Chinese language सीखनी है casual मतलब simple सी आपको सीखनी है जिसमें आप हलका फुलका कोई समवाद या communication कर सकें regular यानि थोड़ी सी ज्यादा better quality की आपको Chinese language सीखनी है या आपको serious सीखनी है या आपको बहुत बढ़िया level की सीखनी है तो अभी friends हमने casual level से ही start करना है तो हमने casual उपर देख रहे हैं हमने select कर लिया है इसके आगे friends जो आपको दिख रहा है 5 minutes a day इसका मतलब यह है कि हमें do lingo app पर आके Chinese language सीखने के लिए केवल 5 minutes रोज लगाने हैं सिरफ 5 minutes रोज friends ठीक है अब हम नीचे आके यहां continue पर click करते हैं अब देखी यह हमसे एक सवाल पूछ रहा है why are you learning a language यानि आप Chinese language क्यों सीख रहे हैं तो हम यहां पर यह सवाल पूछ रहा है हमसे तो इसके जवाब भी इसने दे रखे हैं brain training के लिए, career के लिए, travel करने के लिए, culture के लिए, school के लिए, others के लिए तो हब हम career के उपर जाके click कर देते हैं friends अब देखे हमसे यह पूछ रहा है कि आप एक रस्ता चुनिए sound does this make अब देखे यहां पर जितनी बार भी हम यहां click करते हैं इसमें से एक आवाज आती है friends ठीक है, अब हमें यह check करना है कि यह जो नीचे तीन शब्द लिखे हैं जाई, नाई, हाउ, इसमें से कैसी आवाज है यह तो अब हमें लगता है यह हाउ वाली आवाज है तो हमने यह यहां पर हाउ पर click कर दिया अब हम check करेंगे क्या यह ठीक है you are correct, ठीक है, अब हम continue कर देंगे friends तो अब देखे हमसे यह दूसरा सब पूछ रहा है अब हम यहाँ पर click करते हैं हमें एक sound सुना रहा है अब हमें नीचे जो तीन शब्द हैं उनमें से टैली करना है कि यह sound आपको सुन रही है वो तीनों में से कौन सी है नाई, हाउ या निहाउ तो निहाउ पर हम click कर लेते हैं अब हम check करते हैं तो यह फिर कह रहा है you are correct अब हम continue करते हैं ठीक है friends select what you hear ठीक है अब यहाँ पर देखिए हमने फिर से यहाँ पर यह बटन जो है नीला यहाँ पर click करना है अब हमें यह जो आवाज सुनाई दे रही है अब नीचे जो चार शब्द लिखे हैं हमें यह टेली करना है कि यह जो आवाज है यह इन शब्दों में से कौन सी है हाव, निहाव, नाई, और जाई जो आवाज आ रही है यह निहाव आ रही है अब मैंने निहाव पर click कर दिया अब हम चेक करते हैं क्या यह ठीक है you are correct continue ठीक है अब देखिए यह हमसे यह कह रहा है कि this is a new word यह एक नया शब्द है tap it to learn what it means जैसे हम यहाँ tap करते हैं तो हमें यह शब्द सुनाई देता है तो hello गलत है अब हम good पर click करते हैं तो उसके बाद हम check करते हैं तो यह दिखा रहा है correct answer is good ठीक है friends यानि अगर हमने पहले hello ले लिया था तो वो गलत है good ठीक है तो इसका मतलब यह है कि अगर आप कभी भी यहाँ पर गलत answer को click करते हैं तो वो आपको correct करता है तो इस तरीके से यह app mobile phone पर आपको Chinese धिरे-दिरे करकर सिखाती है यह काम आप कहीं पर भी सीख सकते हैं आप अपने घर में, college में, school में, office में, park में जहां पर भी आपको समय मिलता है सिर्फ 5 मिनिट लगाने है और धिरे-दिरे करके आपको Chinese language की knowledge होना start हो जाती है अब हमें यहाँ continue पर click करना है अब यह उपर देखिए आपको जहां heart दिखा रहा है यह आपकी 5 गलतियां कबूल करता है यानि कि अगर आपने एक गलती की तो यह जो 5 हैं इनमें से 1 कम हो जाएगी इनको आप lifeline भी कह सकते हैं अब देखिए हमने एक गलती की तो इसने एक lifeline कम कर दिये ठीक है अब हमसे यह कह रहा है keep going अब हम keep going पे click करते हैं अब हम continue पे click करते हैं अब देखिए फिर यह हमसे एक शब्द हमें दिखा रहा है और हमसे यह पूछ रहा है कि अब यह जो आवाज है यह किस particular शब्द को tally करती है तो अब देखिए friends जहाँ पर जो हमने इसको tap किया तो जो हमें शब्द सुनाई दिया है वो हमें hello सुनाई दिया है तो अब हम hello click कर देंगे अब हम check करेंगे तो you are correct तो अब हम continue कर देंगे अब देखिए यह एक और शब्द आ गया है select what you hear अब मैं यहाँ पर click करता हूँ तो मुझे जो शब्द सुनाई दिया है वो है how अब मैंने how पर click किया फिर अब हम चेक करते है you are correct continue ठीक है select the correct character for how अब how के लिए ठीक character इन में से कौन सा है अब हमें याद रखना है क्योंकि शुरू में इसने हमें एक character या एक शब्द बताया था जो how से match करता था वो particular शब्द हमें यहाँ पर choose कर लेना है तो यह हमने शब्द चूस किया और हमने check पर click किया तो इसने कहा you are correct continue ठीक है अब देखे friends यह tap the pairs का मतलब यह हो गया कि इसमें जो ऊपर आपको line दिख रही है ठीक है friends तो जो हमें यह निहाँ दिख रहा है इसके साथ हमने इस particular शब्द को pair कर दिया और जो how दिख रहा है उसके साथ इस वाले शब्द को pair कर दिया ठीक है friends अब हमने इसको pair कर दिया अब यह कह रहा है, you are correct, continue, select the correct characters for Nihao, अब हमने इसको select किया, और हमने check पे click किया, अब यह कह रहा है, you are correct, अब हम continue करेंगे, your hard work is paying off, अब देखिए यह app हमें, यह दिखा रही है, हमें encourage करने के लिए, कि हमने जितना काम किया है अभी तक, जितना सीखा है Chinese, वो इस app के हिसाब स काफी अच्छा है, ठीक है, अब हम continue पे click करेंगे, translate this sentence, ठीक है, अब देखिए friends, हम यहाँ पे सुनते हैं अवास को, ठीक है, अब हमने यहाँ पर जो अवास सुनी है, हमने good पे click किया, और उसके बाद हमने check करने के लिए click किया, अब यह कह रहा है, you are correct, ठीक है, अब हम continue पे click करेंगे, दीखे friends, यह एक दिन का हमारा lesson complete हो गया, practice everyday to build your streak, यानि कि अगर आप रोज सिर्फ 5 मिनट लगाते हैं, तो आप धिरे धिरे करके Chinese language सीखना शुरू कर देंगे, interesting है, free of cost है, आपके mobile phone पर है, आप जब भी 5 मिनट के लिए free होते हैं, इस process को कर लीजे, हो सकता है, कुछ time के बाद आपको Chinese language की थोड़ी बहुत knowledge हो जाए, तो friends, अब मैंने आपको Do Lingo app दिखा दी है, किस तरह से आप इस पर बहुत असानी से Chinese भाषा सीख सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था, एक और app है, जिसका नाम है Udemy, वो भी इतनी अच्छी और world famous app है, ज इस पर आप Chinese भाषा सीख सकते हैं, अगर आप दोनों apps पर भाषा सीखते हैं, तो आप जल्दी सीखते हैं, ठीक है friends, अब मैं आपको Udemy app पर भी लेकर चलूँगा, अपने mobile phone के screen पर, और आपको दिखाऊंगा, कि वहाँ से आप Chinese भाषा कैसे सीखेंगे, तो friends, अब मैं आ इस्टाल कर लेंगे friends, अब हम open कर लेंगे friends, अब देखे friends, यहाँ पर आप देख रहे हैं, take video courses, from cooking to coding and everything in between, यानि कि Udemy app ना सिर्फ Chinese भाषा सीखने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बलकि यहाँ पर बहुत कुछ और है, जो आप अपने phone से online free of cost सीख सकते हैं friends, इस particular app सिखाने का तरीका अलग है, इसलिए मैंने आपको दोनों apps पर दिखाने का फैसला किया, अब हम इसमें sign in करेंगे, तो यहाँ पर देखे, नीचे देखेंगे, create an account, यहाँ पर click करेंगे, sign up with email, अब यहाँ पर एक नाम डाल देंगे, अब हम click करेंगे, create an account, अब देखेंगे, दिखा रहा है, successful, इतना आसान था friends, बहुत ही simple process है, ठीक है friends, अब Udemy का account open हो चुका है, जो मैंने आपको पहले बताया था, free of cost है, अब यहाँ पर मैंने आपको जैसे पहले बताया था, बहुत सारे options हैं, finance, accounting, IT, business, etc, etc, लेकिन हमने आज यहाँ पर Chinese language सीखनी है, यह जो आपको prices दिख रहे हैं friends, इनको देखकर आपने घबराना नहीं है, देखें, मैंने आपको पहले भी अपने हर वीडियो में बताया है, कि हर particular app या website पे paid options भी होते हैं, free options भी होते हैं, हमने सिर्फ free वाले options ले मैं एक link अपने description box में डाल दूँगा, आपने उस link को click करना है, और वो link आपको अपने browser पर खोलना है, और वहाँ पर जाकर आपको अपना password और email ID दुबारा डाल देना है, वहाँ पर जब आप नीचे जाएंगे, तो आपको red color में enroll now का एक option मिलेगा, वहाँ पर जाके आपको click करना है, और उसके बाद Udemy app में आपने my courses section में चले जाना है, और उसके बाद आपको ये Chinese in 9 weeks introduction course मिल जाएगा, जो completely free of cost है, तो friends, basically ये particular course हमने Udemy app पर ढून निकाला है, Udemy app पर काफी सारे courses paid हैं, लेकिन ये particular course free of cost है, तो इसलिए मैंने इसका link अपने description box में डाला है, आपको ये particular course वहाँ से access हो जाएगा, friends, तो friends, अब हम start course पे click करेंगे, तो friends, आप ये देख सकते हैं, Chinese in 9 weeks introduction course है, इसमें आप नीचे देख सकते हैं, ये काफी सारे videos हैं, जिन से ये आपको सिखाएगा, अब ये पहला video है, एक मिनट 27 सेकंड का, और दूसरा तीसरा है, मैं इसको अभी यहाँ पर खोल नहीं सकते हैं, अपने mobile phone में download करके रख लीजे, और जब आपके पास समय हो, तो इनको सुन लीजे, तो friends, देखे, अब यहाँ पर ये दिखा रहा है, Chinese in 9 weeks introduction course, यानि आप Chinese भाषा 9 हफतों में, यानि approximately 2 महीने में सीख सकते हैं, जो introduction level की होती है, अब आप यहाँ नीचे आकर देखेंगे, तो यहाँ पर कुछ tutorial videos हैं, एक मिनट, डेज मिनट, दो मिनट के, इन में आपको Chinese भाषा बहुत असान तरीके से सिखाई जाती है, ये practical है, इस particular course को करने के बाद, जो completely most free of cost है, लाखों करोडों लोगों ने introduction level की Chinese भाषा सिखी है, और completely जैसा कि मैंने आपको क करके भी आप रख सकते हैं, जब भी आप free हो, इन्हें देख लीजे, आप धिरे धिरे करके Chinese भाषा सीख जाएंगे, तो friends आपने देख लिया, ये बहुत ही असान है, कि आप डूलिंगो और Udemy एप से Chinese सीख सकें, free of cost है friends, इसको आप जरूर सीखिए, इसमें कोई नुकसा नहीं है, चाइना इस वक्त दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी economic ताकत है friends, आज आप दुनिया की किसी भी market में चले जाएए, आपको Chinese products वहाँ भरे हुए दिखते हैं, अब वो Chinese products वहाँ उस market में पहुशते कैसे हैं, definitely है कि कोई न कोई बीच में एक interpreter या translator होता है, क्योंकि Chinese को तो English आती नहीं है, तो वो बीच में कोई न कोई translator या interpreter भूलते हैं, जो उनके लिए English बोलने वाले लोगों के बीच में as a mediator काम कर सके, इसके अंदर आप ना सिर्फ as a language expert काम कर सकते हैं, बलकि आप बीच में as a business associate भी किसी तरह से अपना किरदार निभा सकते हैं, जिसक Chinese language सीखने के बारे में, अब अगर आप by chance कोई full time job भी सर्च कर रहे हैं, तो मैंने काफी videos इस बारे में भी बना कर YouTube पर डाली हुई हैं, कि किस तरह से आप जल्दी से जल्दी full time job भी पा सकते हैं, उन videos में मैंने ऐसी ऐसी tricks के बारे में बताया हुआ है, जो आज से पहले कभी सुनी होंगी, ना कभी try की होंगी, उन videos के links मैं इस video के description box में लिख दूँगा, आप वहाँ जाकर जरूर देख लीजेगा, आपको full time job भी जल्दी से जल्दी मिल जाएगी, तो ये थी video friends, thank you very much.